तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे हैंडपंप का हैंडल आप लोग देखे होंगे जिसका हैंडल जो है पूरा जाम चलता है। पानी जबकि उसमें आता है, अच्छा खासा पानी आपका आएगा, आप एक हैंडल में चलाइएगा तो पानी आपका आ जाएगा, लेकिन जाम चलता है। जाम क्यों चलता है, क्या रीजन हो सकता है, क्या कारण हो सकता है? तो दोस्तों आज की वीडियो में इसी के बारे में कुछ चर्चा करने वाले हैं। वीडियो में बने रहे, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जैसा कि दोस्तों बहुत सारे हैंडपंप का आप लोग देखे होंगे, कुछ कुछ हैंडपंप में जाम चलने का कारण क्या होता है। पहला रीजन कि बहुत ऐसे देखे होंगे कि गर्मियों में क्या होता है कि हैंडपंप का हैंडल जाम हो जाता है और बारिश में आपका हैंडल फ्री हो जाएगा। होता है, ऐसा हुआ है और ऐसा रीजन हम देखे हैं, ठीक है। तो इसका क्या कारण हो सकता है? बस पहला कारण यही है दोस्तों, क्या होता है गर्मी के सीजन में क्या होता है, बोरिंग का पानी जो होता है लेयर उससे कम हो जाता है, नीचे हो जाता है, पानी का लेयर नीचे हो जाता है, जिसके वजह से आपका हैंडल जाम हो जाता है। ये आपका हैंडपंप का जाम होना, हैंडपंप का हैंडल जाम होना, ये पहला रीजन है। आपका बोरिंग में पानी ना रहना। बारिश में क्या होता है कि दोस्तों, जैसे अभी बारिश का मौसम अभी स्टार्ट हो गया है तो बहुत सारे का जो जाम हुआ होगा, कुछ कुछ का, कुछ भाई लोग का जो हैंडल जिसका जाम हुआ होगा फ्री भी हो जाएगा। तो अभी बारिश का मौसम है तो जिसका जिसका पानी फिर ऊपर आ जाएगा, पानी का लेयर जो है सो ऊपर आ जाता है, तो फिर क्या होता है आपका हैंडल आपका थोड़ा फ्री चलने लगेगा, थोड़ा क्या बहुत अच्छा चलने लगेगा। लेकिन उसका कितना बोरिंग में कितना नीचे रहना चाहिए पानी का लेयर कम से कम, जो आपका हैंडल सही से चले। तो दोस्तों हम अपना एक्सपीरियंस के साथ बता रहे हैं कि आपका जब बोरिंग में 25 और 30 के बीच में अगर पानी रहेगा, पानी का लेयर 25 और 30 के बीच में रहेगा, तो आपका हैंडपंप का जो हैंडल है फ्री चलेगा, स्मूथ चलेगा, कोई तरह का परेशानी उसमें नहीं रहेगा। ये आपका पहला रीजन हो गया। अगर उससे आपका ज्यादा नीचे चल जाएगा, 35, 40, 45, अगर 50 55 चल जाएगा तो बहुत जाम चलेगा। किसी एक पार्टी का गया था करीब पचपन, पचपन फीट में आपका उसका पानी था, तो पानी का लेयर बहुत कम था, तो उसमें फिर जाली मारे तो पानी उसमें निकला था। उसका वीडियो भी होगा, हम डाले हैं। तो फिर बहुत जाम चला था उसका हैंडल, और हैंडल हैंडपंप को निक, जो पाइप उसमें रहता है दोस्तों, उसको निकालने में बहुत ताकत लग रहा था, क्योंकि पानी उसमें नहीं था। पानी उसमें रहता तो क्या है, फिर वजन जो है सब पानी में तैरता है, कुछ भी चीज तैरता है, तो उसमें पानी नहीं था तो वजन ज्यादा हो गया था दोस्तों। तो ऐसा होता है। दूसरा रीजन होता है दोस्तों, जैसे कि देख सकते हैं, ये है हैंडपंप सिलेंडर का प्लेंजर सेट, जिसमें दो पल्ली रहता है, एक पल्ली दो पल्ली, और नीचे इसका अंदर में प्लेंजर वाशर रहता है इसका बीच में, ठीक है। तो इसमें इसके कारण से भी आपका हैंडपंप जाम हो सकता है, ठीक है। इसमें क्या हो सकता है आपका कि देखिए इसका पल्ली जो रहता है, इसमें आप देख सकते हैं पल्ली का देखिएगा इधर पूरा घिस गया, देखिए इसका घिसने का क्या रीजन हो सकता है।
इसका घिसने का रीजन हो सकता है दोस्तों, इसका पल्ली जो है आपका सिलेंडर में उसमें घसड़ा रहा है, टच हो रहा है। आपका सिलेंडर में ये पल्ली, पल्ली जो है टच हो रहा है, जिसके चलते से क्या होता है, जिसके वजह से ये हैंडल को जब आप अप डाउन कीजिएगा तो ये भी अप डाउन होगा। जब ये अप डाउन होगा तो ये घिसता है। घिसता कब है? जब ये सटता है उसमें सिलेंडर में, तभी ये पूरा देखिए घिस गया है। तो ये नहीं होना चाहिए, यानी कि आपका जो ये पल्ली है सिलेंडर में टच नहीं होना चाहिए। अगर आपका सिलेंडर में टच रहेगा तो फिर उसके वजह से भी आपका हैंडल जाम होगा, हैंडपंप का हैंडल जो है इसके वजह से जाम होगा। तो यही दो मुख्य कारण है दोस्तों हैंडपंप का हैंडल जाम होना। पहला आपका बोरिंग में पानी के लेयर कम होना, कम रहना। दूसरा इस सिलेंडर का जो प्लेंजर रहता है उसमें आपका टच होना। अगर ये टच रहेगा तो आपका हैंडल जाम रहेगा। उसके अलावा और कोई दूसरा रीजन, रीजन नहीं होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।